नमस्कार प्यारे छात्रों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है current affair booster season 3 session 28 में। ये सीरीज हमारी सेशन 60 तक चलेगी और अगर आपका प्यार मिला तो हम सीजन 4 भी ला सकते हैं भैया, इसलिए प्यार बनाए रखो। आते ही सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए। तो स्वागत है आपका सेशन 28 में। कल हमने सेशन 27 कंडक्ट किया था, आपको बहुत अच्छा लगा क्योंकि उसमें बहुत वॉइस वैरायटी थी और ऐसे टॉपिक्स हैं जो एग्जाम्स में आएंगे, इंटरव्यूज में पूछे जाएंगे और आपकी एक इन डेप्थ अंडरस्टैंडिंग बन रही है। तो जरा कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़िए और बोलिए, करके दिखाएंगे। बहुत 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 खुशी है मुझे अनाउंस करते हुए हमारा 2021 का लाइव प्रोग्राम घोषित हो चुका है। प्यारे दोस्तों, आप हमारे कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स में ज्वाइन करेंगे तो आपको टोटल सॉल्यूशन मिलेगा और आप चाहें तो एंट्री लेवल 1, एंट्री लेवल 2 में भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें दो दो सब्जेक्ट मॉड्यूल्स कवर होंगे और साथ ही साथ बहुत सारे दूसरे डिलीवरेबल्स भी हैं। इसकी सारी की सारी जानकारी और एनरोलमेंट की प्रोसेस के लिए आइए live dot P T education dot com पर एक बार आके आप देखिए जरूर। ये कोर्सेस ऑन हो चुके हैं। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये पूरे कोर्स के डिटेल्स ओपन हो जाएंगे। बारीकी से पढ़िए, ये एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव, बहुत लंबा चौड़ा कोर्स है जिसमें मैं लाइव पूरा कोर्स मैं कंडक्ट करूंगा, लाइव आपको सब पढ़ाऊंगा और इन तमाम ऑफरिंग्स का एक कंपैरिजन आपको देखना है तो अंदर वो इमेज की लिंक भी दी हुई है, उसको क्लिक करेंगे तो ये पूरा ऑफरिंग्स का कंपैरिजन भी आ जाएगा। तो कई बच्चे जो कुछ हिस्से पढ़ना चाहें, मैनी प्रोफेशनल जो मेरे साथ सिर्फ इकोनॉमी पढ़ना चाहें तो 19 अक्टूबर को ज्वाइन कर लीजिए। समझ रहे हैं ना, ये अलग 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 तरीके से आपके लिए हमने बहुत सारे एंट्री लेवल्स क्रिएट किए हैं, 1 2 3 4 5 6 7। और आज हमने एंट्री लेवल 1 और एंट्री लेवल 2 ओपन कर दिया है। 19 अक्टूबर से शुरू हो जाएंगे एंट्री लेवल 1 और 8, 8 यानी कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स। तो उम्मीद करूंगा कि आप थोड़ा जानकारी लेंगे, हमसे बात करेंगे और फटाफट एनरोल करेंगे। जितने भी मेरे स्टूडेंट्स PT's IAS Academy के इतने सालों में रहे हैं, आप सभी को कल हमारी तरफ से एक मेल और एक व्हाट्सएप मैसेज आएगा जिसमें आपके लिए बहुत स्पेशल ऑफर्स भी हैं। तो ये कोर्स हमने इस तरह से डिजाइन आप ही लोगों के फीडबैक पे किया है। उम्मीद करूंगा कि आपका बहुत बहुत प्यार हमारे इस कोर्स को मिलेगा। ये पीडीएफ में सब मैंने लिंक कर रखा है, आप ओपन करेंगे तो ये पेजेस भी ओपन हो जाएंगे। जरूर जरूर इसका लाभ लें और ये पूरा कोर्स लाइव मोड में मेरे साथ कंडक्ट होगा, लाइव चैट रहेगा, इंटरेक्शन रहेगा, अद्भुत एक्सपीरियंस आने वाला। इतनी बढ़िया पढ़ाई आपने की नहीं होगी। 19 अक्टूबर से शुरू हो रहा है। Wish you all the best. आइए ज्वाइन करें और साथ में मिलकर जबरदस्त काम करें। प्यारे दोस्तों, पैरेलल में ये कोर्सेज तो हमेशा उपलब्ध रहेंगे ही। आज की पहली खबर बड़ी महत्वपूर्ण है। भारत डेनमार्क के साथ गहरे रिश्ते बनाना चाहता है और बात सिर्फ एनवायरमेंट इकोलॉजी की नहीं है जो अभी आपको दिखेगी, लेकिन बात दरअसल है आर्कटिक क्षेत्र में उभर रही चुनौतियों और अवसरों की। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है भैया एग्जाम के लिए।
तो ये जो बायलैटरल रिलेशन रहा है भारत और डेनमार्क का, डेनमार्क जो कि एक नॉर्डिक नेशन है, Denmark, Finland, Iceland, Norway, Sweden, ये पांच नॉर्डिक नेशन हैं, आप जानते हैं। हमारे द्विपक्षीय संबंध को अब भारत ने और डेनमार्क ने एक स्ट्रेटेजिक ग्रीन पार्टनरशिप का नाम दिया है, रणनीतिक या सामरिक हरित भागीदारी। ये हो गई है भारत और डेनमार्क का नया रिश्ता। Prime ministers Modi and Mette Frederiksen आपने अनाउंस किया वर्चुअल समिट में। डेनमार्क कह रहा है कि हम स्टबल बर्निंग से लड़ने के आपको समाधान देंगे। बहुत बहुत जरूरी है भैया। पराली जलाने की समस्या अगले महीने से शुरू हो जाएगी, हरियाणा पंजाब के गांवों से आएगी, कोई उसको रोक तो पाता नहीं है। कोरोना वायरस के समय अगर इस साल स्टबल बर्निंग हुई, आप सोचिए कितनी मौतें होने वाली हैं। तो लोगों को दो दो मास्क लगाने पड़ेंगे, एक कोरोना वायरस का मास्क, एक स्टबल बर्निंग का मास्क। तो फाइनली लोग सांस लेना ही भूल जाएंगे कि सांस भी कोई चीज होती है। डेनमार्क बोलता है कि हमारे पास इसका सॉल्यूशन है, और पैरेलल में Modi जी ने कहा है कि डेनमार्क केवल पॉल्यूशन कंट्रोल के साथ ही नहीं, हमारे साथ मैन्युफैक्चरिंग में जुड़े, क्योंकि over dependence on China as a vendor is always dangerous for the world. तो भारत ओपन है, आप आइए। डेनमार्क दरअसल इन पांचों नॉर्डिक नेशंस में काफी लीडिंग नेशन है और खासतौर पर आर्कटिक समुद्र में पिघलती बर्फ से पैदा हो रही अलग-अलग अवसरों को भुनाने में डेनमार्क ऐसा लग रहा है कि आगे निकल जाएगा। तो भारत चाहता है कि उससे दोस्ती बनी रहे। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग खबर है, इसलिए हमने आज इसको सबसे पहले लिया। यह है प्यारे दोस्तों पूरा का पूरा नॉर्डिक नेशंस की कहानी, इसको देख लीजिएगा। नॉर्थ सी से जबरदस्त तेल और गैस निकाला गया है, उससे बहुत बड़े-बड़े सोवरेन वेल्थ फंड भी बने हैं। तो ये आज की पहली खबर, इस पे दो सवाल आपको दे रहा हूं। पहला, explain the concept of strategic green partnership between India and Denmark. इस पे सवाल बनेगा ही बनेगा कहीं ना कहीं, तैयारी रखिएगा। और दूसरा सवाल, what are the new opportunities opening up because of the Arctic sea ice melting. और एक्चुअली बड़ा डेंजरस है वो, वहां पर आप बर्फ के पिघलने से अवसर तलाश रहे हैं, जबकि बर्फ का पिघलना तो मानवता के अंत का सूचक हो सकता है क्लाइमेट वार्मिंग, बट ठीक है, अब जो है सो है। प्यारे दोस्तों, हम सभी बोलते हैं कि ये चमगादड़ बड़े खतरनाक जानवर होते हैं, हैं तो स्तनपायी जीव, लेकिन अब आप जानते हैं कि उंगलियां उनकी बदल गई और झिल्लियां बन गई बीच में, जिससे पंख बन गए, और ये बहुत एक अलग मेटाबॉलिज्म के साथ जीते आए हैं, करोड़ों सालों में इवॉल्व हुए, बड़े शानदार बड़े खूबसूरत जीव हैं। भगवान का बनाया हुआ, प्रकृति का बनाया हुआ कोई भी जीव बदसूरत नहीं होता है। There is no point hating bats. Bats अपने आप में एक इकोलॉजिकल नीश में है, उनका एक काम है, उनकी फिंगर्स के बीच में झिल्लियां हैं जिससे पंख बन गए। And over millions of years bats बहुत स्पेशल हैं मैमल्स, पता है क्यों? उनका जो मेटाबॉलिज्म है उसमें उन्होंने वायरसेस के साथ समझौता कर लिया है। Bats are reservoirs of some of the most dangerous viruses which somehow do not harm the bats. बड़े खतरनाक विषाणु जो बैट्स को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, और बैट्स ने अपने पूरे मेटाबॉलिक सिस्टम को वैसा बना लिया है करोड़ों सालों में। समझ में आ रही बात आपको? अब कोविड के चलते बैट्स हो गए बदनाम। अब बदनामी में भी नाम तो होता ही है, तो इनका नाम हो गया। लेकिन आज आपको कुछ पॉजिटिव खबर दे देते हैं प्यारे दोस्तों। बैट्स को हमने बहुत बदनाम किया कि देखो देखो कोविड फैला दिया, कोविड फैला दिया। बैट्स ने क्या फैलाया? आप जंगलों में गए तो बैट्स के निकले हुए वायरस आप में घुस गए।
ऐसा कहते हैं कि शायद वुहान के आसपास के जंगलों में चीन में इंसान घुसे और वहां से वायरस लेकर आ गए और सारी दुनिया को रुला दिया। लेकिन फ्रांस में जो वाइन ग्रोइंग रीजन है, वहां पर वाइन ग्रोइंग रीजन का मतलब है ग्रेप ग्रोइंग रीजन है, वहां के किसान जो हैं वो तो चमगादड़ों के प्रेम में पागल हो गए हैं। वो ये कह रहे हैं कि हमारे विनयार्ड्स के जो दो कीड़े हैं, यूरोपियन ग्रेप वाइन मॉथ और ग्रेप बेरी मॉथ, उनको खाने के लिए बैट्स बहुत काम की चीज हैं। तो ये जो दो कीड़े हैं ये यूरोप की विनयार्ड्स की फसल को खराब कर रहे हैं और वो बोट्राइटिस नाम की बीमारी लाते हैं, ग्रे रॉट। तो किसान अब यहाँ के क्या कर रहे हैं, फ्रांस के अलग अलग खेतों के ये विनयार्ड्स के ये बेसिकली बैट्स के लायक एनवायरनमेंट बनाते जा रहे हैं और रात को वहां हजारों बैट्स आते हैं और उन कीड़ों को खाते हैं। उनके लायक एक एनवायरनमेंट देना पड़ता है, पांच सात चीजें करनी पड़ती है। एक्चुअली कहानी और बड़ी है। फ्रांस के जितने भी ये शराब का धंधा करने वाले वाइन ग्रोवर्स हम कह सकते हैं उनको, उनके साथ क्या हुआ है कि अमेरिका के ट्रेड वॉर में एक तो टैक्सेस बहुत बढ़ गए तो उनका धंधा डूब गया, उसके अलावा ये नए कीड़े आ गए, उसके अलावा क्लाइमेट चेंज के वजह से यील्ड और प्रोडक्टिविटी गिर गई और उसके बाद आ गया पैंडेमिक। मतलब चार चीजों ने ये वाइन के धंधे को बुरी तरह से चोट दी, जो अरबों डॉलरों का धंधा है। और ऐसे में any solution which can help regain some of the business is welcome. और इसीलिए बैट्स जो हैं वो फ्रेंच फार्मर्स के बड़े अच्छे मित्र साबित हो रहे हैं। तो हमारा अगला सवाल नोट करेंगे, explain the reason the French farmers seem to be taking to the bats now. तो प्यारे दोस्तों, इकोनॉमी में हर किसी का अपना एक रोल होता है और हर किसी का सम्मान करना आवश्यक होता है। अब एक बड़ी इंटरेस्टिंग खबर भैया, चाइना की सारी की सारी ये तरक्की और ये बिल्कुल मदहोश दौड़ और ये पैंडेमिक से निकल आने की बातें, मुझे हमेशा इन चीज़ों पे शक रहा है, मैं आपको बोलता भी आया हूं। आज एक थोड़ी अलग सी खबर आई है और ये बड़ी इंटरेस्टिंग है। इस मामले में बिल्कुल भारत सरीखा ही जा रहा है। चलो कहीं तो बराबर हुए हम। China's poorer households have been hit hard by the pandemic. चीन के जो गरीब है ना, मतलब वहां का बॉटम 60% जो है वो पैंडेमिक से बुरी तरह से पिटा है। ऐसा नहीं है कि वहां समृद्धि मतलब सब तक आ गई। चीन का दावा यह है, शी जिनपिंग की सरकार का दावा यह है कि भैया चाइनीज इकोनॉमी, हमारे एक्सपोर्ट, हमारी मैन्युफैक्चरिंग, ये पूरी महामारी से बाहर आ गए, हम तो ग्रो हो रहे हैं, हमारा ये बढ़ रहा है, वो बढ़ रहा है। सच्चाई कुछ और है। सच्चाई क्या है भैया? सच्चाई ये है कि जो वहां के गरीब 60% हैं उनकी हालत तो पहले से बहुत खराब हो गई है। और अब लोग ये कह रहे हैं कि चाइना की रिकवरी के शेप रिकवरी है। आपको याद है मैंने बताया था के शेप रिकवरी। तो जब के शेप रिकवरी होती है तो उसमें बेसिकली एक हिस्सा तो ऊपर चला जाता है, कुछ 10, 15, 20, 25 अच्छी तगड़ी कंपनियां, बाकी की सारी नीचे चली जाती हैं। तो आप नीचे आए और उसके बाद के शेप हो गया। चाइना में के शेप में ऊपर हैं 40% हाउस होल्ड, नीचे हैं 60% के हाउस होल्ड। और ये चाइनीज कम्युनिस्ट लोगों की रात की नींद उड़ाने के लिए काफ़ी है, क्योंकि वो लोग जानते हैं कि जब जनता नाराज होती तो क्या होता है, उनको बहुत अच्छे से पता है। तो जो वहां के सबसे नीचे के 60% घर हैं, जो साल का 1 लाख युआन से कम कमाते हैं, मतलब लगभग $15,000 साल के उससे कम कमाते हैं, उनमें कंजम्पशन डिमांड बिल्कुल भी नहीं है। अब आप बोलेंगे कि भाई इससे हमें क्या लेना देना। चाइना दुनिया का सबसे बड़ा डिमांड इंजन है, दुनिया भर के प्रोडक्ट्स चाइना में भी तो कंज्यूम होते हैं, एक्सपोर्ट तो होते ही हैं। तो अगर वहां के बॉटम 60% की कंजम्पशन डिमांड गिर गई तो दुनिया भर की गिरेगी, मतलब ये किसी के लिए भी अच्छी खबर नहीं है। तो दोस्तों, inequality is a real problem, मतलब ये अब इमेजिन्ड प्रॉब्लम्स नहीं रहे। मैं आपको दो सवाल दूंगा। पहला सवाल नोट करें, explain the social structure of the Chinese and why has the communist rule not able to eliminate inequality. और दूसरा सवाल, what is the trickle down effect, has it really worked over the past 3 decades और नॉट? तो ये ट्रिकल डाउन इफेक्ट क्या है और क्या पिछले 30 सालों में उसने रंग दिखाया है? प्यारे दोस्तों, फिलहाल तो अभी सरकार को रंग दिखाने का समय है। सरकार ने जो 3 इंडिपेंडेंट मेंबर्स हैं मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के, उनका रिप्लेसमेंट अभी तक दिया नहीं है। चेतन घाटे, पामी दुआ और रविंद्र ढोलकिया तीनों अब रिटायर हो गए हैं एमपीसी से, उनका रिप्लेसमेंट आना था। और एक बहुत ही अप्रत्याशित, बड़ा ऐतिहासिक और बड़ा अनएक्सपेक्टेड घटना हुई है। 2016 से जब से इन्फ्लेशन टारगेटिंग भारत में शुरू हुआ है, मुद्रास्फीति लक्षित एक पूरी मौद्रिक नीति बनाना, उसके बाद पहली बार एमपीसी की बाई मंथली मीटिंग डिले कर दी गई है। ये पिछले 4 सालों में नहीं हुआ, क्योंकि बाकी के 3 मेंबर अभी रिटायर हो रहे हैं और 30 सितंबर और 1 अक्टूबर को मीटिंग होनी है। एक ऐसे समय जब भारत की इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट हो रही है, एक एक दिन इंपॉर्टेंट है, आरबीआई की नीति बहुत सोच समझ, ऐसे में सरकार ने 3 रिटायरिंग लोगों की जगह 3 इंडिपेंडेंट लोग जो आने हैं नाम ही नहीं घोषित किए हैं। और आज आरबीआई ने एक छोटा सा प्रेस नोट निकाल के बोला कि अभी कुछ कारण है, हम इसको आगे बढ़ा रहे हैं। शक्तिकांत दास जी आजकल काफी बिजी चल रहे हैं, उनके पास टाइम नहीं फालतू चीजों के लिए, Indian Economy जैसी दूसरे बड़े काम देख रहे हैं। ये मैंने बोला यार अपनी तरफ से मजाक किया भाई, इसको ब्रैकेट में रखना, बताना मत दास साहब को, नहीं तो मेरी करेंसी सप्लाई कट कर देंगे, मेरे सारे नोट को इनवैलिडेट कर देंगे। मैं धारक को वचन देता हूं कि, मैं धारक से वचन वापिस लेता हूं कि। तो प्यारे दोस्तों, अब एमपीसी की मीटिंग ही पोस्टपोन हो गई। And I personally consider this to be quite shocking, मतलब ऐसे समय में ये कैसे हो सकता है, 2016 के बाद कभी नहीं हुआ। तो अब सरकार को 3 इंडिपेंडेंट मेंबर्स जल्दी से अपॉइंट करने हैं। जो इंटरनल मेंबर्स रहेंगे आरबीआई के, जिसमें गवर्नर तो होते ही होते हैं, आपको पता ही है, शक्तिकांत दास जी रहेंगे, एक डेप्यूटी गवर्नर रहेंगे माइकल पात्रा, और एक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, ये लोग तो रहेंगे ही। अब ऐसे समय में आरबीआई के सामने एक नई चुनौती और है, और वो चुनौती है कि यहां से आगे क्या प्योर इन्फ्लेशन टारगेटिंग रखनी है जैसे पिछले 4 साल रखा, मुझे नहीं लगता। अगले साल जब पूरी की पूरी एमपीसी का मैंडेट रीसेट करना है 2021 में, और अभी तो मेंबर्स बदलेंगे, तब मुझे लगता है कि आरबीआई इन्फ्लेशन प्लस ग्रोथ का कंबाइंड मैंडेट लेके चलेगी, जो 2016 के पहले हुआ करता था। फिर इन्फ्लेशन टारगेटिंग के हिसाब से अरुण जेटली जी नया कानून लाए, फ्लेक्सिबल इन्फ्लेशन टारगेटिंग पॉलिसी आई, बहुत कुछ बदला है और अब तो भारत की अर्थव्यवस्था एक बहुत अलग प्रकार के फेज में जा चुकी है। So we will all wait and watch exactly अब आगे आगे होता है क्या। मेरे दो सवाल नोट करेंगे। What is the role and significance of the monetary policy committee in Indian economy? Now भारतीय अर्थव्यवस्था में अब एमपीसी का जो है रोल क्या है। दूसरा सवाल, what would be an ideal monetary policy for India going forward? सारे तथ्य तो आपको पता ही हैं, मैं इतना कुछ आपको बता ही चुका हूं। अंग्रेजी क्रैकर कोर्स यानी कि इंग्लिश क्रैकर कोर्स, ये बड़ा तथ्य है, आपको मालूम होना चाहिए। अगर अंग्रेजी में जरा सी भी दिक्कत है, 100 सेशंस का पौने दो घंटे के सारे 100 सेशन से जीरो से पढ़ाया है, वोकैबुलरी, ग्रामर, रीडिंग, स्पीकिंग, इतना शानदार कोर्स हजारों बच्चे कर चुके हैं, कर ही रहे हैं। आज के आज आप एनरोल करें और ये पेन ड्राइव में आपके पास आएगा। अगर इससे अच्छा कोर्स कहीं आपको एक व्यक्तिगत लेवल पे सीखने का मिले तो आप हमें बताएं। प्रोफेशनल्स के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, कॉम्पिटिटिव एग्जाम एस्पायरेंट्स के लिए अद्भुत अद्भुत ऑफरिंग है। आज के आज एनरोल करें। डोनाल्ड Trump के कमाल जो हैं भैया, वो तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। और एक ऐसे व्यक्ति की तस्वीर अब उभर के आ रही है कि जो बड़ा क्रिकेट टाइप का आदमी है। अब आप बोलेंगे सर ऐसा कैसे बोल सकते हैं आप हमारे प्यारे डोनाल्ड Trump साहब को? मैं नहीं बोल रहा हूं, उनके टैक्स रिटर्न्स बोल रहे हैं। डोनाल्ड Trump अरबपति खरबपति आदमी है। उन्होंने 2016 में कितना टैक्स भरा? साढ़े सात सौ डॉलर। साढ़े सात सौ हजार डॉलर नहीं, साढ़े सात सौ डॉलर। आपको बात समझ में आ रही है क्या होता है साढ़े सात सौ डॉलर? साढ़े सात सौ डॉलर एक लाख रुपये से भी कम होता है। 2017 में उन्होंने कितना टैक्स भरा? साढ़े सात सौ डॉलर। ये एक अरबपति आदमी है जो अपने लॉसेस दिखा दिखा के अपनी इनकम उड़ा देता है और टैक्स ही नहीं भरता है। आज अगर वाकई में कोई एक व्यक्ति प्लूटोक्रेसी को सच्चे अर्थों में सिंबलाइज कर रहा है तो वो है डोनाल्ड Trump. और मुझे ऐसा लगता है कि ये जो बहुत लंबा चौड़ा अभी अमेरिका के मीडिया में इसका खुलासा हुआ है, जी हाँ मीडिया में से खुलासे भी होते हैं दूसरे देशों में, तो उसमें पता चला कि बिलियनियर प्रेसिडेंट Trump ने केवल साढ़े सात सौ डॉलर का टैक्स भरा और पिछले पंद्रह में से दस साल उन्होंने आयकर भरा है जीरो। वो लॉस दिखा देते हैं हर चीज में। और ये सबूत है कि अमेरिका जैसे शक्तिशाली देश के टैक्स सिस्टम को भी पूरा मजाक बना के रख दिया है ताकतवर लोगों ने। नॉर्मली 99% अमेरिका के सामान्य सिटीजन इनसे ज्यादा टैक्स भर रहे हैं और Trump कानूनी रूप से तो बाध्य नहीं है कि अपने इनकम टैक्स के पेपर दिखाएं देश को, लेकिन अगर कुछ छुपाने का नहीं हो तो इनकम टैक्स के पेपर दिखाओ। तो इन्होंने उल्टे केसेस कर दिए उन लोगों पर जिन्होंने वहां आरटीआई फाइल किए, वहां के सिस्टम में उनका आरटीआई कि भैया हमें बताओ, तो वो दिखाना ही नहीं चाहते। मतलब घोटाले तो लंबे चौड़े होंगे।
और द रियल थ्रेट जो अब सबसे खतरनाक है, जिस वजह से जो Biden और कमाला हैरिस के हमले बहुत तेज हो गए, ये वेबसाइट लॉन्च की है जो Biden ने, Trump's टैक्स कैलकुलेटर, कि हर अमेरिकन को बोल रहे हैं कि आप ये भर दो कि आपने कितना टैक्स भरा और आपको हम बता देंगे आपने डोनाल्ड Trump से कितना ज़्यादा पे किया है। इसका मतलब चुनाव में इनकी हालत इस वजह से बहुत भयंकर खराब होगी, क्योंकि देखिए ultimately Caesar's wife has to be above suspicion. यहाँ तो Caesar himself is in the net of suspicion. ये इनके लिए अच्छी खबर नहीं है, ये भांडा फोड़ जरा गलत टाइम पे हो गया इनके लिए। लेकिन सबसे बड़ी खतरे की बात लोग ये बोल रहे हैं कि असली खतरा ये है कि अपने अलग-अलग व्यापारों को बचाने के लिए Trump अब ऐसे निर्णय ले रहे हैं जो एक प्रेसिडेंट को कभी नहीं लेने चाहिए। So that's a matter of national security. Then हमारा अगला सवाल नोट करें, what are the various risks inherent in Trump's extremely dodgy tax filings and what will be the electoral impact? जो वॉलंटियर्स हमारे क्वेश्चन कंपाइल कर रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। आंसर्स भी लिखते चलें, करके दिखाएंगे। सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और जो हमने IAS Academy का LIVE COURSE 19 अक्टूबर से अब लॉन्च कर दिया है, उम्मीद करेंगे कि आप जरूर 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 ज्वाइन करेंगे। बहुत प्यारी प्यारी ऑफरिंग्स हैं, बिल्कुल भूलिएगा मत। तो प्यारे दोस्तों, कोविड नाइनटीन ने क्या असर डाला है मैंने पहले आपको बताया था। दुनिया में हम तो रोते हैं कंपनीज डूब रही, ये डूब रहा है, वो डूब रहा है। दुनिया में केवल दो समूह हैं जिन्होंने कोविड का दंश सबसे ज्यादा झेला है, महिलाएं और बच्चे। और अब मेन स्ट्रीम मीडिया में पूरी पूरी खबरें आना शुरू हो गई हैं कोविड की सामाजिक कॉस्ट। देखिए इकोनॉमिक कॉस्ट तो हमको दिखती है, कंपनी बंद, ये बंद, नौकरी, लेकिन विमेन एंड चिल्ड्रन, इन पे जो कोविड का बोझ आया है, मीडिया उसको अब रिकॉग्नाइज कर रहा है। ये खबर दुनिया भर की है, ग्लोबल खबर है। <clears throat> देखिए working mothers they always had a rough deal. जो महिला जिसके बच्चे हैं एक दो या तीन और वो कहीं काम भी करती हैं, तो मदरहुड हमेशा महिलाओं को अपने काम के फील्ड में पीछे ले जाती है। पैंडेमिक ने ये इंश्योर किया है कि उन पे दोगुना बोझ आ गया, क्योंकि स्कूल बंद हो गए, नर्सरीज बंद हो गई, डे केयर सेंटर्स बंद हो गए, क्रेशेस बंद हो गए, तो बच्चे पूरे समय मां को ही संभालने हैं। तो जो पहले ही उस बोझ में मदरहुड के थी, वो अब और चार गुना उस बोझ में आ गई। और इसका मतलब नौकरियां सबसे ज्यादा औरतों की छूटती जा रही है। पैंडेमिक में जो सब कुछ बंद हुआ है तो मदर्स ऑलमोस्ट दस साल पीछे चली गई हैं, ऐसा कह रहे हैं। इजराइल में एक्चुअली बड़ा फेमस डे केयर सेंटर का एक कॉन्सेप्ट है। पैंडेमिक में जब से बंद हुआ है तो इजराइल का ऐतिहासिक विमेंस वर्कफोर्स पार्टिसिपेशन रेट 74% का तेजी से नीचे आ गया है। तो इतने फॉरवर्ड लुकिंग देशों में दिक्कत, तो भारत जैसों में तो आप पूछिए मत कि जहां कोई सुध लेने वाला नहीं। अब आंगनवाड़ियां सारी बंद हो गई पैंडेमिक में, तो बच्चों को मिड डे मील नहीं मिल रहे हैं, बेसिक न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है, और उनमें से कई गरीब बच्चों को माता पिता ने भीख मांगने सड़क पे भेज दिया या कचरा बिनने के लिए बोरे लेके भेज दिया। वो अगली कहानी है दोस्तों, ये ऐसी कहानियां हैं।
जो आपका दिल तोड़ देती हैं, लेकिन आंखें बंद करके भाग भी नहीं सकते, आप समझ रहे हैं ना। तो मेरा आपसे एक निवेदन है, कल भी किया था, प्लीज अपने अंदर की ह्यूमैनिटी को जगाइए, एम्पथी को जगाइए, कंपैशन को जगाइए और अगले एक साल के लिए रोजाना किसी एक की मदद कीजिए। अगर आप किसी भी एक भिखारी को आपको सड़क पे दिखता है, उसको दस रुपये, बीस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये दे सकते हैं, दीजिए, रोज दीजिए। खाना दे सकते हैं, खाना दीजिए, कपड़े रोज करते जाओ, करते जाओ, सोचो मत ज्यादा, अपने बजट के हिसाब से करो। हालात कितने खराब हैं, I possibly can not express it in word. तो बात सिर्फ भारत की नहीं है, पूरी दुनिया में है ये। तो जो समर्थ हैं वो अगर आंखें बंद करके बैठ जाएंगे तो फिर भैया गलत होगा। मेरा अगला क्वेश्चन नोट करेंगे, what is the meaning of the statement motherhood extracts the price in terms of career. और जैसा मैंने आपसे कहा है, आपका good deed of the day comment thread में शेयर करते चलो, दस लोगों को मोटिवेट करो यार, मजा आएगा। बच्चों पे गाज और भयंकर गिरी है, भारत भर में स्कूल बंद, दुनिया भर में कई जगह स्कूल बंद, करोड़ों बच्चों को अब दुनिया भर में माता पिता ने काम पे लगा दिया, माता पिता की नौकरियां चली गई, बच्चे सस्ता लेबर हैं। तो भारत में इन्होंने कुछ जिलों की पूरी रिपोर्टिंग की है। यहां पर यहां पर उन्होंने टुमकुरु जिले की बात की, जिसमें सुबह सैकड़ों बच्चे बोरा लेके घर से निकलते हैं, पहले स्कूल जाया करते थे और बोरा लेके निकल रहे हैं नौ, दस, ग्यारह, बारह साल के बच्चे और बच्चियां, और पूरे शहर के कचरे को छानते हुए उसमें से काम की चीजें लाके कुछ रुपए कमा रहे हैं। ये जो स्कूल जाया करते थे। तो आपको लगता है इसका लॉन्ग टर्म इफेक्ट नहीं होगा? इसका लॉन्ग टर्म इफेक्ट भारत की इकोनॉमी और सोसाइटी पर 2025, 26, 27 में समझ में आना शुरू होगा, क्योंकि लोग अभी समझ नहीं रहे। लेकिन मुझे चिंता होती है क्योंकि I can see कि वो ह्यूमन कैपिटल डिटीरियोरेशन हो रहा है। परिवार भी मजबूर हैं, क्योंकि अगर माता पिता नौकरी नहीं कर पा रहे, नौकरी चलेगी तो पैसा कहां से आएंगे, खाएंगे क्या। कीनिया की खबर यह है कि वहां पर रेती के खनन के धंधे में दस-दस साल के बच्चों को लगा दिया गया है। तो पिछले 20 से 30 साल में यूनाइटेड नेशन ने इतने सोशल इंडिकेटर में गेन करवाए थे, सारे वाइप्ड आउट। अब आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 2030 जो बोल रहे हैं, मुझे लगता है कि वो 2035 ही हो जाएगा। पॉसिबल ही नहीं है 2030 तक तो कर पाना, क्योंकि ये तो वाइपिंग आउट हो गई है। भारत में आंगनवाड़ी नेटवर्क के बंद होने से भी नुकसान काफी हुआ है। तो दोस्तों थोड़ी सी ये बड़ी एक डेंजरस शेड ऑफ न्यूज है, लेकिन क्या करें, कवर तो ये हमें करना ही पड़ेगा। हमारा अगला सवाल नोट करें, What can be a proactive and a positive government policy to try and minimize the damage to children because of the pandemic? जरूर बताइएगा। तो एक खबर है इंडिया के फ्यूल कंजम्पशन की, पैंडेमिक में बुरी तरह गिरा, लेकिन अब खबर ये आई है कि जो पेट्रोल का कंजम्पशन है वो फरवरी के बराबर हो गया है, <clears throat> मतलब प्री कोविड लेवल अटेन हो गए हैं, और ऐसा कह रहे हैं कि रिवाइवल आ रहा है, हालांकि डीजल उतना नहीं हो रहा है। तो ये इकोनॉमिक रिवाइवल का एक ग्रीन शूट तो मानना पड़ेगा।
ओवरऑल अगर आप इकोनॉमिक रिवाइवल के 16 पैरामीटर्स देखेंगे, consumer economy, producer economy, external sector और ईज ऑफ लिविंग, तो इसमें टोटल 16 इंडिकेटर में 10 माइनस में चल रहे हैं, 6 प्लस में आ गए हैं, लेकिन 10 अभी भी माइनस में हैं। तो मोटे मोटे तौर पर 16 हाई फ्रीक्वेंसी इंडिकेटर, मेरा अगला सवाल नोट करेंगे, what do we mean by a high frequency indicator? तो जो है आपके सामने स्क्रीन पर है, इनको हाई फ्रीक्वेंसी इंडिकेटर कहते हैं। आज के बाद डाउट नहीं होना चाहिए, कमेंट थ्रेड में हमें बताओ ये 16 में से आपको कौन कौन से पता है, हमें कमेंट थ्रेड में बताओ। इनमें से स्मॉल ग्रीन शूट्स दिख रहे हैं, लेकिन कहीं भी हम ऐसा नहीं कह सकते कि बरगद का पेड़ आ गया है, अभी तो हल्के हल्के शूट्स है, समय लगेगा। और रिकवरी का शेप क्या होगा आज किसी को नहीं पता। के होगा, यू होगा, एक्सटेंडेड you होगा, वी होगा, डब्ल्यू होगा, एल होगा, नोबडी नोस। देखेंगे, समय के साथ ही पता चलेगा। मेरा अगला सवाल नोट करें, What are the 16 high frequency indicators that can be used to judge the situation of macroeconomy in India? प्यारे दोस्तों, जरूर जरूर हमारी प्रीमियम मेंबरशिप यूट्यूब पर लीजिए। अगर आप हमारा आईएएस का कोर्स ज्वाइन करते हैं तो उसमें लेवल 1 हो, 2 हो, 7 हो या कॉम्प्रिहेंसिव लेवल 8 हो, ये दोनों सर्विसेज आपके ड्यूरेशन के लिए इंक्लूडेड भी रहेंगी। अदरवाइज आप जरूर लेवल 1 ज्वाइन करें और लेवल 2 में पावर ऑफ 10 होता है, बहुत अच्छी सर्विस है, सैकड़ों बच्चे बहुत इसका लाभ ले रहे हैं, आप भी लीजिए। We will be very very happy to be of use to you. आज के हमारे दो एडिट्स बड़े ही विचार उत्तेजक हैं। पहला है असॉल्ट ऑन बॉलीवुड। तो अभी हम देख रहे हैं दोस्तों कि भारत के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में 24/7/365 एक मिशन के साथ भारत के बॉलीवुड पे हमला शुरू हो गया है। लोगों को बहुत मजा आ रहा है उसमें कि हाँ ये पूरा सब पाप का अड्डा है बॉलीवुड। लेकिन अब धीरे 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 कुछ सेंसिबल कॉलमनिस्ट है वो उसके खिलाफ उठ खड़े हुए हैं। आज चेतन भगत ने लिखा, उसके बाद संजय बारू ने जो पीएम के पहले एडवाइजर रह चुके हैं, भूतपूर्व पीएम के, इनका कहना यह है कि आप बॉलीवुड के कुछ बैड एप्पल्स को, तथाकथित एलेज्ड बैड एप्पल्स को पकड़ने के लिए पूरे के पूरे बॉलीवुड को पापी संज्ञा दे रहे हैं, ये भूलते हुए that Bollywood has been a great exporter of soft power of India, and if Bollywood collapses और if Bollywood loses its mojo और if Bollywood loses its reputation, India will be hurt very very badly, क्योंकि एक वेल फंक्शनिंग मैच्योर इंडस्ट्री है। इसकी तथाकथित सफाई जो हो सकता है जरूरी हो के चक्कर में इंडस्ट्री की टांगे मत तोड़ दीजिएगा, क्योंकि उससे रिकवर होने में 20 साल लग जाएंगे। बहुत अच्छा एडिट है, जरूर पढ़िएगा। हो सकता है आप संजय बारू से डिसएग्री करें, लेकिन बात में बहुत दम है, ठंडे दिमाग से सोचना आपको समझ में आएगा। टी जेकब जॉन और शेषाद्री कहते हैं कि पिछले 2 महीने का वायरस नंबर हमने भारत का असेस किया तो हम ये दावा कर सकते हैं कि भारत में कोविड की पीक आ चुकी है और हम उस पीक के थोड़ा सा आगे निकल आए और यहां से अब इन्फेक्शन कम होंगे। ये बहुत बड़ा दावा किया इन्होंने। अब मेरे लिए आपके सामने सारे विचार लाने जरूरी हैं, इसलिए मैं ये विचार आपके सामने लाया हूं। इनका कहना यह है यहां से 6 महीने में भारत में पेंडेमिक घट के एपिडेमिक रह जाएगा, एपिडेमिक से घट के एंडेमिक हो जाएगा, मतलब फिर वो एक स्थानीय बीमारी बन के खत्म हो जाएगी, धीरे धीरे हर साल आती रहेगी जाती रहेगी।
अब वैक्सीनेशन पर इस पूरे ज्ञान का क्या प्रभाव पड़ेगा? अगर हमें यह पता है कि हम पीक के आगे आ गए हैं तो अब बस केवल दो ग्रुप्स के लिए वैक्सीन चाहिए। एक, हर साल पैदा होने वाले बच्चे, वो कुछ करोड़ में होंगे, एक डेढ़ दो करोड़, उनको तो वैक्सीन देना ही पड़ेगा, the new born baby cohort जिसको कहते हैं। और दूसरा, जितने लोगों तक इंफेक्शन नहीं पहुंचा है उनको वैक्सीन पहले दो। जिनमें सेरो सर्वे में मिल गया कि इंफेक्शन है उनको तो वैक्सीन की जरूरत ही नहीं, वो जिंदा है ना, मतलब उसमें एंटीबॉडीज आ चुकी हैं। तो प्रायोरिटी वैक्सीनेशन की ऐसी होनी चाहिए। बहुत अच्छा एडिट है, जरूर जरूर पढ़िएगा। दोनों एडिट्स की समरी हमें बताएं। हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कर लें, आप चाहें तो कंट्रीब्यूट भी कर सकते हैं। इस वीक का शेड्यूल हम पूरी कोशिश कर रही है टीम कि पूरा फॉलो हो, कहीं ऊपर नीचे होगा वो सब कवर अप किया जाएगा। तो दोस्तों आप सबको मैं पुनः आमंत्रित करता हूं, बहुत ही शानदार लाइव प्रेप कोर्स 19 अक्टूबर से शुरू होगा। इससे बेहतर तैयारी आपकी नहीं होगी। मेरे साथ आप लाइव पढ़ें। इसमें आप चाहें तो एंट्री लेवल 1, एंट्री लेवल 2 ले सकते हैं। इनके एनरोलमेंट्स ऑन हो चुके हैं। इनकी सारी जानकारी आपको हमारी वेबसाइट्स पर मिल जाएगी। तो हमारी वेबसाइट यानी live dot P T education dot com पर आएँ। ये सारे के सारे कोर्सेज की बहुत डिटेल जानकारी, सारे रूल्स रेगुलेशन और आपके बेनिफिट्स बताए हुए हैं, कंपैरिजन दिया है और आप आज के आज इसमें एनरोल कर सकते हैं। एकेडमी के सभी रजिस्टर्ड स्टूडेंट को हमारा कम्युनिकेशन कल मिलेगा। तो प्यारे दोस्तों, इसी के साथ अब हम आज के सेशन की समाप्ति पर हैं। सेशन 28 कैसा लगा जरूर बताएं, कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें, दुनिया भर में इसको स्प्रेड करें। बहुत बहुत आपका धन्यवाद। Current Affairs की साइट देखते चलिएगा, 365 कंटेंट डेली अपडेट हो रहा है। मेरी तरफ से इतना ही। नमस्ते, जय हिंद।